तो चलिए इस वीडियो को अब शुरू करते हैं सबसे पहले हम निजनी नोगरोट शहर के बात करते हैं यह शहर रश्या के वेस्टर्न रीजिन का एक प्रॉमिनेंट शहर है यहां का टोटल एरिया 466 स्क्वेर किलोमेटर है और पॉपिलेशन लगबग 12.5 लाक्स है इस सिटी को पूरे रीजिन का एद्यूकेशनल और कल्च किलोमेटर हैं जो कि आप फ्लाइट, ट्रेन या बाई रूट ते कर सकते हैं यह सफर लगबग 8-10 आज का होगा ही अब बाग करते हैं निजनी की मौसन की यह शहर में सर्दिया नवेंबर से मास सक होती है और गर्मिया में से सप्टेंबर तक सर्दियों में एवरेज सप्रेचर माइनस 10 डिगरी सेल्शियस के आसपास होता है और गर्मियों में 25 डिगरी सेल्शियस तक चले जाता है अब प्रिवोर्स की रिसर्च मेडिकल युनिवरसिटी के बारे में जानते हैं इस युनिवरसिटी का एस्टापलिश्मेंट इयर 1920 का है यानि यह युनिव इस रिजन की एक प्रसिद्ध गवर्मिन्ट इउनिवरसिटी है अब इउनिवरसिटी में स्टूडेंस की बात की जाए तो ये उनिवरसिटी में आज की तारीक में 5000 प्लस स्टूडेंस पढ़ाई कर रहे हैं जो की almost 50 प्लस कंट्री से बिलॉंग करते हैं इंडियन इसके अलावा हम sponsor notes देखे तो ये उनिवरसिटी ECFMG, FAMER, Medical Council of Canada सभी से recognized भी है जिसका मतलब ये होता है ति यहां के पास graduates के degree दुनिया भर में recognized हैं including India प्लस की university में academics की बात की जाए तो यहां पर course duration six years का है including one year of mandatory internship यहां medium of instruction English है course completion के बाद आप licensing exam देकर license भी obtain कर सकते हैं licensing exam Russian में ही रहता है तो आपको first year से ही Russian language अच्छे से सीख लेना चाहिए बढ़ते हैं आगे university के infrastructure की दरफ research university होने के वज़े से यहां काफी अच्छा infrastructure है auditoriums, classrooms, digital library और world class laboratories यहां available है clinical infrastructure की बात की जाए तो यहां simulation centers है multiple affiliated hospitals, research facilities available है students को यहां काफी अच्छा clinical exposure मिल जाता है आप हमारी social media handles पर प्रिवोल्स की के infrastructure से काफी related post देख सकते हैं अब हम hostels की बात करते हैं प्रिवोल्स की में maximum private hostels ही available है hostels में girls and boys के separate floors है तो privacy भी maintain रहती है amenities की बात की जाए तो beds, cupboards, study tables, etc. जैसे facilities available है laundry के लिए separate areas allotted रहते हैं जहां students schedule के हिसाब से use करते हैं food के लिए self cooking और mess दोनों के ही options available है students अपने convenience के हिसाब से opt कर सकते हैं प्रिवोल्स की research medical university में sports और exracurricular activities दोनों ही conduct की जाती है यहां काफी student clubs हैं जो हर तरह की activities और festivals को organize करते हैं almost 50 plus country से students होने की वज़े से यहां पर student life काफी अच्छी है FMG results की बात की जाए तो इस university में Indian students के FMG results 2020 में 28.95, 21 में 42.24, 22 में 40.31 और 23 में 28.23 रहे हैं बाकी universities के comparison में यह काफी अच्छे results है अब बात करते हैं यहां के tuition fees और budget की प्रिवोल्स की research medical university की annual tuition fees 4,32,000 rubles है 2024 के लिए postal के charges around 70,000 rubles medical, insurance, biometrics सब मिला कर इस university से पढ़ाई करने का total expense 37 से 38,00,000 के असपास रहेगा एडिवाइजर ratings की तरफ बढ़ते है team advisor की rating 8 out of 10 है और इसका detailed breakdown आप हमारे website पर दीख सकते है हम इसका link वीडियो के description में भी mention कर देंगे प्रिवोल्स की research medical university एक premium और research university है जहाँ पर काफी अच्छा infrastructure और clinical exposure मिलता है Moscow से निजनी नोगरोग का distance कम होने के वज़े से आप आसानी से यहाँ travel भी कर सकते हैं एक research university, noble exposure, high FMG percentage, vibrant city और Moscow से नज़दीक होने के वज़े से प्रिवोल्स की research medical university को आप बेशब चूज कर सकते हैं आप ऐसे ही किसी और university का review चाते हैं तो हमें comments और messages के तुरूँ ज़रूर बताए आप हमें social media handles के तुरूँ भी contact कर सकते हैं Do like, share and subscribe to our channel bell icon को press करना ना भूले ताकि आपको regularly updates मिलते रहे जल्दी मिलेंगे अगली वीडियो में एक नई university के साथ जय हिन